ये है उत्तरी घाना का पागा शहर। अगर आप मृतकों की आत्माओं को जगाना चाहते हैं तो आपको जिंदा मुर्गा लाना होता है। यहाँ की दंत कथाओं में कहा गया है कि पूर्वजों की आत्माएं गांव के तालाब में रहने वाले मगरमच्छों में बसती हैं। हैरानी की बात यह है कि ये मगरमच्छ बड़े दोस्ताना हैं।
If you talk to him, they hear the language. If you walk in, tell him, Pentrani,
अगर आप इससे बात करें तो ये सुनता है। ये भाषा सुनते हैं। अगर ये चल रहा हो और आप लेट जाने को कहें, जब ये कहीं जाता है और आप इसे पुकारें तो ये बात सुनता है, ये दोबारा नहीं चलेगा।
you say land down. If you go anywhere, they say Pentrani, it will land down. It won't go again.
इस तालाब में सौ से ज्यादा मगरमच्छ रहते हैं। इनमें से कुछ तो कम से कम अस्सी साल के हैं, लेकिन इतने सम्मानित होने के बावजूद ये बुरे हाल में हैं। ये तालाब प्लास्टिक कचरे से भरा है और सूख रहा है। ईसाहाकू महामा लंबे समय से पर्यटकों को यहाँ ला रहे हैं। लोग ये पालतू मगरमच्छ देखने आते हैं। पर्यटकों के आने से कस्बे को आर्थिक फायदा भी होता है, लेकिन महामा बताते हैं कि हालात बदल रहे हैं।
In those days, there were a lot of trees around here, but because there were no houses around, due to that, there, there was enough trees.
पहले इस इलाके में बहुत सारे पेड़ होते थे क्योंकि आसपास घर नहीं बने थे। तो उन दिनों खूब पेड़ थे।
Then the place was so uh, bushy, and you can see the environment green.
ये जगह बहुत झाड़ीदार थी और पर्यावरण खूब हरा भरा था। लेकिन जलवायु परिवर्तन और अतिक्रमण की वजह से अब ये जगह बहुत बदल गई है और ऐसी दिखती है।
But now, because of the climate change, and then at the same time, the people encroaching the lands, so it makes the place to change like this.
सुलेमाना अलीडू भी पर्यावरण को हो रहे नुकसान से चिंतित हैं। उन्हें जब भी वक्त मिलता है वह तालाब से कचरा बीनते हैं। वह नहीं चाहते कि उनके पुरखे प्लास्टिक के कचरे में तैरें। वैसे भी साफ तालाब मगरमच्छों के लिए तो सेहतमंद है ही।
If you don't remove her, it will def- it will disturb the, the animal.
अगर आप प्लास्टिक कचरा नहीं हटाएंगे तो मगरमच्छ समझेंगे कि यह खाना है और इसे निगल लेंगे।
So we say we remove the, uh, the if you chop am, they go disturb him.
वैसे प्लास्टिक कचरा इकलौती दिक्कत नहीं है। तालाब के आसपास बहुत सारे घर और कारखाने बनाए जा रहे हैं। कभी जो पानी की नदियां थीं, अब कचरे की नदियों में तब्दील हो चुकी हैं। और पानी भी हमेशा तालाब तक नहीं पहुंचता, क्योंकि ये फसलों की सिंचाई जैसे दूसरे कामों में इस्तेमाल कर लिया जाता है। यहां तक कि ये आखिरी हरे नखलिस्तान भी अब खतरे में हैं। बढ़ती आबादी को ज्यादा जगह चाहिए और कुछ के लिए ये बढ़िया कारोबार है।
Our chiefs, you know, like they, they have, they have tried several times to sell this land and they stopped them.
हमारे प्रमुखों ने ये जमीन बेचने की कई बार कोशिशें की और उन्होंने उनको रोक दिया।
So I, I still have that feelings maybe one day we may lose here because and here is very important to us.
मुझे अब भी लगता है कि एक दिन हम ये जगह खो सकते हैं। ये जगह हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और हम इसे खोने से डरते हैं।
So we are afraid to lose here, seriously.
और फिर जलवायु परिवर्तन। गर्मी बढ़ती ही जा रही है और बारिश घटती ही जा रही है। तालाब में पानी कम होते जाने की ये भी एक वजह है। यहाँ के निवासी हालात बदतर होने से रोकना चाहते हैं, लेकिन उनके पास संसाधन सीमित ही हैं।
In those days, they used to fetch the water for domestic purpose because but now we put ban on cannot come in and fetch water and send it to the community.
उन दिनों वे समुदाय के लिए घरेलू जरूरतों के लिए पानी भरते थे। अब हमने इस पर रोक लगा दी है। आप यहाँ आकर पानी निकालकर उसे समुदाय के लिए नहीं भेज सकते।
अगर ये तालाब बचा लिया गया तो पूर्वजों की आत्माएँ जरूर अपने वंशजों का शुक्रिया अदा करेंगी। पागा के मगरमच्छों का बचना घाना की जैव विविधता के संरक्षण का प्रतीक है। वही घाना जो अपनी 40 फीसदी दलदली जमीन पहले ही खो चुका है।